यदि आपके पास जो है संपत्ति का, जमीन का कोई भी कागज नहीं है, मान लेते हैं खो गया या कुछ जो है कोई ले लिया, या आपके जो परिवार के लोग हैं उनमें से किसी के पास है, वो आपको देना नहीं चाह रहे हैं, बहुत सारे कंडीशन हो सकते हैं। अब किसी का मान लेते हैं फट गया, तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। देखिए, संपत्ति का, जमीन का जो रिकॉर्ड है, जैसे ये जो रिकॉर्ड, रिकॉर्ड है, ये पुराना अगर रिकॉर्ड आप देखना चाहें जो कि आपके पूर्वज का है, मतलब आपके दादा परदादा समय से जो रिकॉर्ड होगा, तो वो है यानी पुराना खतियान, जिसको आप चाहें तो निकाल सकते हैं। लेकिन पुराना खतियान अगर आप निकालना चाहते हैं तो कैसे निकालेंगे, आपको बता दें जिनको नहीं पता है कि पुराना खतियान जो है ये जो वो खतियान है जो, जो अंग्रेज के द्वारा सर्वे करके बन तैयार किया गया था। तो ये, ये जो है यानी 1900 जो ईस्वी है उसके बाद का ये खतियान जो है, है सबके पास लगभग, उसी के बाद जस्ट है, किसी का 1905 का है, किसी का 1908 का है, किसी का 1912 का है, तो ऐसे हो सकता है कि ये खतियान है और इसी तरह से सबको मिला हुआ है। लेकिन अगर आप इसको निकालना चाहते हैं पुराना खतियान को, तो आपको क्या करेंगे, सबसे पहले आपको क्या करना होगा उसको समझें। देखिए, ये पुराना खतियान का इंफॉर्मेशन आपका जो जिला है उसके जो पुराना जिला है वहां मिलेगा। मतलब, मतलब अभी वर्तमान में बहुत ऐसे राज्य हैं जिसका जिला जो है नया बन गया है। नया बनने का मतलब है कि पहले जिला, आज से 50 साल पहले जो जिला था, है ना, यानी आज़ादी से पहले, आज़ादी से पहले जो आपका जिला होगा, तो उस जिला, अगर वही जिला अभी वर्तमान में है, अब वो आपका नहीं हो, हो सकता है कोई और अन्य जिला हो, उस केस में भी आपको उसी जिला में जाना होगा। मतलब कि अगर कोई भी राज्य है, मान लेते हैं उसका 1947 से पहले जो जिला है, ठीक है, वो एक्स है, ठीक है, और अभी वाई है, तो आपको पुराना खतियान निकालने के लिए ये एक्स के पास ही जाना होगा, ठीक है, यानी जो पहले जिला था आपको वहीं जाना पड़ेगा। वहां जाएंगे तो वहां पे आपको जिला अभिलेख विभाग मिलेगा। वहां पे जो एक तरह से आपके जिला के, या उस समय तो पुराना हो गया, अभी वर्तमान में भी उस जिला के जितने भी दस्तावेज है उसको वहां पे रखा जाता है और उसका नकल के लिए जो आवेदन करेगा वो उसका नकल निकाल सकता है। तो आपको वहीं जाना होगा, आप वहां से उसके नकल के लिए आवेदन करेंगे और उसका अपना नकल आप, आप निकाल लेंगे।
ये प्रक्रिया होता है। आप वहां जाएंगे जब आप जिला अभिलेख में, तो आपको ये सारा पता चल जाएगा कि कैसे निकालना होता है। दूसरा ये है कि जब सर्वे हो गया, बहुत सारे राज्य में राज्य सरकार के द्वारा सर्वे किया गया, ठीक है, और सर्वे के बाद दोबारा खतियान बना दिया गया, मतलब जो अंग्रेज ने खतियान दिया उसके बाद उसको जो है चेंज करके राज्य सरकार दोबारा सर्वे करवा के दोबारा एक खतियान जो है जो रैयती हैं, जिनको जो जमींदार थे उनको दिया गया जिनका जमीन था, ठीक है। तो ये नया खतियान हुआ। और ये वर्तमान में लगभग जितने भी राज्य हैं सबका ये ऑनलाइन भी अवेलेबल है, ये आप ऑनलाइन निकाल सकते हैं, मतलब सबका ऑनलाइन पोर्टल पे भी आपको ये मिलेगा, नया वाला खतियान है। लेकिन दस्तावेज के लिए कोई भी खतियान का जरूरत है, वो पुराना हो या नया हो, तो आपको इसको जाके अब जिला अभिलेख से निकालना ही पड़ेगा। अच्छा, नया वाला जो आपका अभी वर्तमान में जिला है ना, आप वहां जाके निकाल सकते हैं। अभी जो फिलहाल आपका वर्तमान जिला है वहां के जिला अभिलेख में जाएंगे और आपको इसके लिए जो है कम से कम जिनके नाम से खतियान है, आपका जिस एरिया में ज़मीन है उसका जो एक तरह से थाना संख्या है, उसका जो मौजा है, ठीक है, मतलब उससे रिलेटेड है ना, तो वो तो आपको पता, आपका जो आप जिस एरिया से जिस ग्राम से बिलोंग करते हैं तो वो सारा इंफॉर्मेशन जो भी होगा वो आपको तो फिल करना ही पड़ेगा, ठीक है। जो ज़मीन जहाँ पे है उसके रिगार्डिंग आपको कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन पता होना चाहिए, ठीक है, तभी वो आपको वहाँ से जो है प्राप्त होगा। नहीं है अगर मान लेते हैं तो आप ऑनलाइन भी सर्च कर सकते हैं, और ऑनलाइन में ये और ऑनलाइन में ये सुविधा है कि आप नाम से भी सर्च कर सकते हैं, खाता संख्या से भी, प्लॉट नंबर से भी सर्च कर सकते हैं। सर्च करके आप देख सकते हैं कि आप मान लेते हैं जिस राज्य से बिलोंग करते हैं, uttar prdesh है, या मान लेते हैं कि अगर bihar है, jharkhand है, odisha है, वेस्ट बंगाल है, कहीं से भी आप मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो सब जगह का आप जो है पोर्टल बना हुआ है, ठीक है। केरल, कर्नाटक, सबका एक लग्जरी पोर्टल है, बेहतर पोर्टल है, आप उस पे जाके अपना जो है ज़मीन का रिकॉर्ड निकाल सकते हैं। लेकिन अगर आपको कहीं भी कानून में अगर ज़रूरत है तो आपको जिला से वो निकालना पड़ेगा और उस पे वो मोहर भी लगा होना चाहिए, ताकि वो ये जो है प्रूफ करता है कि ये जो है आप मतलब एक वेरीफाइड डॉक्यूमेंट हो गया, बस ये आप मेरा कहना है, ठीक है। इसलिए वो कानून में जो है ये डिजिटल वाला मान्य नहीं होता है। लेकिन आने वाले समय में जो लेकिन इसमें त्रुटि भी है, अभी फिलहाल सकता है कि कुछ चीज छूट गया है, तो ऐसे त्रुटि भी है जिसका सुधार प्रक्रिया भी अभी चल ही रहा है। और अगर एक तरह से एक समय ऐसा आएगा कि ये भी जो है मान्य होगा, ठीक है। और अभी भी अब देखें कि बहुत सारे डॉक्यूमेंट में अब ऑनलाइन फॉर्मेट तो ही चलता ही है, ठीक है। जो ऑनलाइन होता है वही सारा प्रक्रिया जो है वो ऑनलाइन होता है। अब तो कानून का, न्यायालय का जितना भी प्रक्रिया होता है वो भी देखते हैं ऑनलाइन होता है।
अब रजिस्ट्री का नकल है। रजिस्ट्री का नकल अगर आप निकालना चाहते हैं तो आपका जो रजिस्ट्री अगर का नकल अगर आप पुराना निकालना चाहते हैं तो पुराना के लिए आपका जो मान लेते हैं अगर आपका उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले का रजिस्ट्री है तो उस केस में देखिए कि आपका जो पुराना जिला कोई तो नहीं है कि या पुराना रजिस्ट्री ऑफिस तो नहीं है, ठीक है, कि आज हो सकता है कि वो यहाँ पे चेंज हो गया है, तो उस केस में आपको उसका नकल वहां से निकलेगा, है ना, कि आज जो वर्तमान है नया बन गया कोई रजिस्ट्री ऑफिस, लेकिन पहले कोई और था, वहीं पे रजिस्ट्री होता था, तो अभी आप नए वाले में जाएंगे तो आपको रिकॉर्ड नहीं मिलेगा अगर आप पुराना रजिस्ट्री का नकल निकालना चाहते हैं। लेकिन अगर आप नया निकालेंगे तो नया में जो आपका वर्तमान में रजिस्ट्री ऑफिस है वहां जाएंगे और वहां से आप जो है अपना जिस अभी जमीन का जो है आपको अगर डिटेल पता है तो उसका नकल आप जो है निकाल सकते हैं। और इसमें आपको ये भी अच्छे से पता होना चाहिए कि आपकी रजिस्ट्री जो है किस ईयर हुई है, लगभग कम से कम ये अगर आप डिटेल देंगे तभी उसको अच्छे से ढूंढा जा सकता है। तो ये हो गया एक। दूसरा है कि यहाँ पुराना जमाबंदी का नकल, देखिए यहाँ पे क्या हुआ कि बहुत नए अंचल भी बनाए गए, ठीक है, बहुत नए अंचल बनाए गए और नए अंचल में जब बनाए गए तो वहाँ पे सारा जो है जब बनाए गए वहाँ से सारा इंफॉर्मेशन पुराना का दे दिया गया और वहाँ नए सिरे से जो है वो शुरू कर दिया गया, यानी पुराना यानी पुराना रिकॉर्ड का जो है कोई किसी भी तरह का कोई मान्यता नहीं रहा। तो अब जो अगर पुराना जमाबंदी अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको जो एक तरह से पुराना आपका कार्यालय होगा, ठीक है, आपके एरिया में जो आपका पुराना कार्यालय जहां होगा, जो आपका अंचल होगा, वहां से जा जाकर आप जो है पुराना जमाबंदी का नकल निकालेंगे, ठीक है। लेकिन अगर आप नया जमाबंदी का नकल निकालना चाहते हैं तो अब अभी आपका वर्तमान में जो अंचल है वहां से जाके आप जमाबंदी का नकल निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये है, और इसको आप ऑनलाइन भी देख सकते हैं। पुराना वाला आपको ऑनलाइन नहीं मिलेगा, लेकिन नया में अब लगभग जितने भी जमाबंदी होते हैं उसका सारा इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन अवेलेबल रहता है। जितने भी रजिस्ट्री होते हैं उसका दाखिल खारिज का इन्फॉर्मेशन ऑनलाइन अवेलेबल रहता है। और अगर कोई व्यक्ति अगर लैंड टैक्स पे कर रहा है तो उसको भी अब ये सुविधा है कि वो ऑनलाइन आसानी से पे कर सकता है और वही सबसे सेफ भी है। अब बंदोबस्त पर्चा ये सब का भी इंफॉर्मेशन, तो ये सब का इंफॉर्मेशन भी आपको जो है वो अंचल से ही मिलेगा, ठीक है। आप वहीं से इसका इंफॉर्मेशन निकाल सकते हैं। इसलिए कि बंदोबस्त प्रक्रिया का जो दस्तावेज तैयार किया जाता है वो अंचल लेवल से ही किया जाता है। तो आप अपने अंचल में जाकर जो रजिस्टर है उससे अपना उसका रिकॉर्ड इंफॉर्मेशन के लिए आवेदन कर सकते हैं। आप जाएंगे वहाँ के जो कर्मचारी पटवारी हैं उनसे बात करेंगे कि हमको अपना जो भी डिटेल है उसके इंफॉर्मेशन को निकालने के लिए आवेदन करना है, ठीक है। तो आप आरटीपीएस के थ्रू उसको जो है यहाँ पे आवेदन करके आप उसका डिटेल जो है वो प्राप्त कर सकते हैं, तो वो वहाँ से जाके आप उसको निकाल सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।